हेलो कैप्रिकॉन्स, कैसे हैं आप सब लोग? ये 15 फरवरी से 15 मार्च की रीडिंग है और हम सारे zodiac की देखेंगे कि हर zodiac की आपकी तरफ क्या फीलिंग रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम कैप्रिकॉन्स की लव एनर्जी कैप्रिकॉन के लिए क्या रहेगी for the next one month. दो एसीज आए हैं बैक टू बैक, तो यहाँ डेफिनेटली जो कैप्रिकॉन्स हैं वो कैप्रिकॉन्स को बहुत ज़्यादा लव करते हैं और एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। ट्रुथ के बेसिस पे बहुत ज़्यादा पैशन है उनके बीच में, अट्रैक्शन फील करते हैं। तो अगर आप कैप्रिकॉन हैं और आप कैप्रिकॉन से डील कर रहे हैं तो आपका जो कैप्रिकॉन पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा पैशनेट और हाईली अट्रैक्टेड है और कुछ कन्वर्सेशन करना चाहता है और डेफिनेटली एक नई शुरुआत करना चाहता है फुल ऑफ पैशन के साथ आपके साथ, राइट। चलिए टॉरस की लव एनर्जी क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स के लिए वो हम देख लेते हैं। यहाँ हमारे पास six of cup, six of pentacle और नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। तो कैप्रिकॉन्स यहाँ पे जो टॉरस की ऊर्जा है वो आपकी तरफ भागते हुए आने वाले हैं। बहुत ज़्यादा पैशन है, ओल्ड मेमोरीज को याद कर रही हैं, पैशन बहुत ज़्यादा है, तो एकदम रश करते हुए आपकी तरफ आएंगे अगले एक महीने में, ठीक है। सिचुएशन को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे आपके साथ, आपके साथ फिर से पैचअप करने की कोशिश करेंगे, या तो आपकी हेल्प चाहते हैं या आपको हेल्प देना चाहते हैं, ठीक है। ओल्ड मेमोरीज को बहुत ज़्यादा याद कर रही हैं, तो पैशन के साथ भागते हुए आपकी तरफ आना चाहते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे वर्गोस की फीलिंग्स क्या रहेंगी आखिर कैप्रिकॉन्स के लिए। तो यहाँ हमारे पास दो कार्ड्स हैं, फोर ऑफ पेंटिकल है, किंग ऑफ कप्स है। बहुत ज्यादा अनकंडीशनल लव है यहाँ, लेकिन लव को एक्सप्रेस नहीं कर रही हैं, होल्ड बैक कर रही हैं, कोई एफर्ट पुट करते हुए नहीं नजर आएंगे अगले एक महीने में, ठीक है। अनकंडीशनल लव है बट उसे जाहिर नहीं करेंगे और ना ही यहाँ कोई एक्शन लेते हुए नजर आएंगे आएंगे सिर्फ होल्ड बैक कर रही हैं, ठीक है, एक कदम पीछे ले रही हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ सेजिटेरियस की फीलिंग क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स के लिए। तो यहाँ हमारे पास हर्मिट कार्ड है, एम्परर कार्ड है, तो आइसोलेशन का पीरियड रहेगा नेक्स्ट वन मंथ में जो है। सेजिटेरियस आपसे बात नहीं करने वाले हैं, विद इन जाने वाले हैं, कुछ इनर वर्क करने वाले हैं, या तो मेडिटेशन या प्रेयर्स करने वाले हैं। ईगो की वजह से हो सकता है कुछ लोगों के जो है पार्टनर नहीं आ रहे हैं, तो हाई वाइब्रेशन में तो रहेंगे, पैशन तो बहुत है, लेकिन because of ego या फिर उनकी कुछ अवेकनिंग चल रही है, कुछ इनर वर्क चल रहा है, अकेले रहना पसंद आ रहा है आपके पार्टनर को अगले एक महीने में आपसे नहीं किसी और से भी जो है डील करना नहीं पसंद करेंगे, अकेले रहना पसंद करेंगे सेजिटेरियस वाले। नेक्स्ट हम देखते हैं एरीज। एरीज की फीलिंग क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स की तरफ। तो यहाँ डेविल कार्ड है, नाइन ऑफ पेंटिकल है। तो ये जो दो कार्ड आए हैं यहाँ पे ऑब्सेशन तो बहुत है आपके पार्टनर को आपसे, या हो सकता है कुछ कार्मिक आप दोनों का साइकिल चल रहा हो, स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट्स हो, बट अगले एक महीने में जो आपका पार्टनर है वो सिर्फ सेल्फ लव करता हुआ नजर आएगा, सेल्फ ऑब्सेस्ड नजर आएगा। हालांकि जितना मर्जी कार्मिक आप दोनों की सिचुएशन हो, जितना मर्जी यहाँ टॉक्सिसिटी हो, या जितना मर्जी यहाँ पे ऑब्सेशन हो आपके पार्टनर को आपसे, पर आपका पार्टनर जो है खुद में ही इन्वेस्ट करता हुआ नजर आएगा, सिंगल रहता हुआ नजर आएगा, अपनी मनी पे फोकस करता हुआ नजर आएगा, आप पे फोकस नहीं करने वाला, ठीक है। तो एक महीने में आप वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लियोस की लव एनर्जी क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ मिस कर रहा है, कम्युनिकेशन करना चाहता है आपका पार्टनर। फाइव ऑफ कप्स की ऊर्जा है कि आप डिसअपॉइंटेड है या मिस कर रहा है, दुखी है, सैड है क्योंकि आप दूर हैं। तो ये इंसान ना बहुत जल्दी आपको मिलना चाहता है या तो कम्युनिकेशन चाहता है, ये चाहता है चीज़ें आगे बढ़ें क्योंकि बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है। तो कम्युनिकेशन करना चाहता है, बातचीत करना चाहता है, आगे बढ़ाना चाहता है। नेक्स्ट हम देखेंगे जेमिनाइज की ऊर्जा क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स के लिए अगले एक महीने में। तो यहाँ three of sword, four of sword और हैंगमैन, यहाँ सेपरेशन चल रहा है, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से या किसी भी बात से किसी ने किसी को कुछ बुरा कह दिया या आर्ग्यूमेंट्स हो गए तो हार्ट एक, हार्ट एक फील कर रहा है ये इंसान, दुखी होगा, पेन को फील करेगा। हैंगमैन सिचुएशन है, स्टक सिचुएशन है, कुछ आगे नहीं बढ़ रहा। ये इंसान अपनी जो दुख और दर्द है उसको हील करने की कोशिश करेगा अगले एक महीने में। हालांकि कोई एफर्ट इस इंसान की तरफ से यहाँ पुट होता हुआ नहीं नजर आ रहा। अपनी पेन से उभरने के लिए खुद को हील करना चाहेगा और स्टक फील करेगा आपके बिना। नेक्स्ट हम देखेंगे एक्वेरियस। एक्वेरियस की लव एनर्जी क्या रहेगी कैप्रिकॉन्स के लिए। तो यहाँ हमारे पास है एस ऑफ कप्स और मून कार्ड। तो यहाँ लव तो बहुत है, न्यू बिगनिंग भी करना चाहते हैं एक्वेरियस कैप्रिकॉन्स के साथ, बट यहाँ पे जो है अपने इमोशंस को छुपा रहे हैं, हाइड कर रहे हैं, या कुछ बातें हैं जो कि अंडर द सरफेस है जो वो नहीं बताया है उन्होंने कैप्रिकॉन्स को। तो या तो सिंपली अपने इतने सारे इमोशंस को हाइड कर रहे हैं कि वो न्यू बिगनिंग चाहते हैं वो हाइड कर रही हैं, या कोई बात छुपाई है। तो यहाँ एक हिडन, हिडन ऊर्जा है, प्लस एक न्यू शुरुआत वो करना चाहते हैं बट हाइड कर रहे हैं। लव की कमी नहीं है, इमोशंस बहुत ज्यादा है, इमोशंस बहुत हैं आपके लिए। नेक्स्ट हमारे पास लीब्रा की लव एनर्जी देख लेते हैं कैप्रिकॉन्स के लिए क्या रहेगी। तो यहाँ है seven of wands, queen of cups और नाइट ऑफ पेंटिकल। तो ये इंसान अभी डिफेंसिव हो सकता है अगले एक महीने में, लेकिन आपसे प्यार बहुत करता है और पास्ट में इस इंसान ने जाहिर भी किया है अपना लव। तो यहाँ आप ये नहीं कह सकते कि एकदम से ये क्विक इंसान आपकी तरफ आ जाएगा। जो लीब्रा की ऊर्जा है वो स्लो स्ट्रेटजी बना के अपने तरीके से धीरे धीरे छोटे छोटे स्टेप लेते हुए बहुत स्लो आपकी तरफ ये इंसान आएगा, क्योंकि यहाँ लव बहुत है, लेकिन आप अगर जाएंगे तो ये आगे से डिफेंसिव हो जाएगा इंसान, ठीक है। खुद ये मतलब अपनी मर्जी से जब छोटे छोटे स्टेप लेके आना चाहेगा तब आएगा, लेकिन अगर आप एकदम से इसके बाद जाएंगे तो ये डिफेंसिव हो जाएगा। नेक्स्ट हम स्कॉर्पियोस की लव एनर्जी देखते हैं कैप्रिकॉन्स के लिए क्या रहेगी। यहाँ पे नाइन ऑफ स्वोर्ड्स है, हेरोफेंट है, तो स्कॉर्पियो सोच सोच के टेंशन ले रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं कैप्रिकॉन्स के बारे में, रात को सो नहीं पा रहे क्योंकि वो कमिटमेंट चाहते हैं।
ठीक है कैप्रिकॉन्स के साथ शादी करना चाहते हैं हायर लेवल ऑफ़ कमिटमेंट चाहते हैं और यही बात उनको सोच सोच के कि कमिटमेंट होगी, नहीं होगी, क्या है तो वो बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी और स्ट्रेस ले रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, आपको सोची जा रहे हैं rolling and rolling and rolling सोची जा रहे हैं। पाइसिस की लव एनर्जी देखेंगे आखिर क्या है कैप्रिकॉन्स के लिए, यहाँ पे स्टॉकर की एनर्जी है, दो पेजेस आई हैं page of swords page of cups तो एक अपॉलोजी का मैसेज आ सकता है कुछ लोगों के लिए, या हाई हेलो का सिंपल मैसेज और दूर से ये इंसान आपको स्टॉक कर रहा है, दोनों ही इमेच्योर एनर्जी है, दो पेजेस आए हैं तो यहाँ पे इमेच्योर एनर्जी है यहाँ पाइसिस की कैप्रिकॉन्स की तरफ़, सिर्फ़ दूर से स्टॉक करेंगे और सिर्फ़ हाई हेलो में ही बात करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास देख लेते हैं कैंसर की लव एनर्जी क्या रहेगी आखिर कैप्रिकॉन्स के लिए। तो यहाँ काफ़ी कार्ड आए हैं, तीन ही आए हैं, ओके। तो एट ऑफ़ स्वोर्ड्स है, किंग ऑफ़ स्वोर्ड्स है, फाइव ऑफ़ पेंटिकल है। यहाँ कुछ you know fears हैं, यहाँ सेपरेशन चल रहा है, सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है आप दोनों के बीच में, गुस्सा आ रहा है इस इंसान को, फ्रस्ट्रेशन हो रही है इस सिचुएशन से, बंधा हुआ फील कर रहा है, कुछ कर नहीं पा रहा सिचुएशन का, काटना चाहता है सारी बंदिशों को, बट यहाँ पे जो ये फ़ेज़ है वो फ्रस्ट्रेटिंग फ़ेज़ है आपके पार्टनर के लिए, फ्रस्ट्रेट हो रहा है, एंगर से भरा हुआ आप पे गुस्सा आ रहा है इस इंसान को, और यहाँ फियर्स हैं इस इंसान को बहुत ज़्यादा, और एक फील कर रहा है कि आपने इग्नोर किया या ये इंसान इग्नोर कर रहा है आपको। तो ये छोटी सी रीडिंग कैसी लगी, new series, do comment below in the comment section. Okay friends, bye bye.